दोफ्तों, आमतोर पर हर महिला को अपने जीवन में कभी ना कभी प्रेगनेंसी टेस्ट करने की जरुवत पड़ती ही है कुछ महिलाएं प्रेगनेंसी किट का इस्तमाल करती हैं जबकि कुछ महिलाएं हॉस्पिटल जाकर अपनी गर्भवस्ता की जाज करवाती है लेकिन अब घर पर भी Pregnancy Test किया जा सकता है वो भी बिना Pregnancy Kit के दरासल शैंपू या चीनी जैसी घरेलू चीजू से भी गर्भावस्ता की पुष्टी की जा सकती है यूरीन के साथ चीनी की प्रतिकिरिया द्वारा घर पर भी गर्भावस्ता की जाच की जा सकती है हाला कि कुछ हफ्तों बाद Pregnancy Kit से अपने गर्भावस्ता के पुष्टे कर लेनी चाहिए आईए जानते हैं कैसे किया जाता है चीनी से Pregnancy Test पर उससे पहले अगर आप मेरे चैनल को पहली बार देख रहे हैं तो सब्सक्राइब कर लीजे और बैल बटन को भी क्लिक कर दीजे ताकि मेरी लेटेस्ट वीडियो की अपडेट आपको मिलती रहें प्रेंट्स हम सभी जानते हैं कि गर्बधारन के बार महिला की शरीर में SCG हार्मोन का इस्तर्प बढ़ जाता है जो प्लेसेंटा द्वारा उत्पन होता है यूरीन में human cryonic gonadotropin हार्मोन्स की उपस्तिती से ही pregnancy की पुष्टी होती है अब जानते हैं इस टेस्ट के लिए आवशक सामगरी दो चम्मच चीनी, एक बाउल, सुबह उटने के बाद महिला का पहला यूरीन चीनी से pregnancy टेस्ट करने के लिए सुबह के पहले यूरीन की अवशकता पड़ती है क्योंकि पहले यूरीन में SCG हार्मोन की मात्रा अधिक होती है इसलिए pregnancy की जाँच असानी से हो सकती है एक बाउल में एक चम्मच चीनी लें दूसरे बाउल में यूरीन का सेंपल रखें अब चीनी वाले बाउल में थोड़ा सा यूरीन मिलाएं कुछ मिनट तक इंतजार करें और यह देखें कि चीनी यूरीन के साथ मिलकर कैसी प्रतिकरिया करती है चीनी किसी भी तरल प्रदार्थ के साथ मिलकर गुलने लगती है इस टेस्ट में भी यही देखा जाता है कि जब कोई स्थरी प्रेग्नेंट होती है तो उसकी यूरीन में SCG हार्मोन का इस्तर बढ़ जाता है जो चीनी के साथ मिलने पर चीनी को घुलने से रोकता है और चीनी एक जगा इखटा हो जाती है इससे यह confirm हो जाता है कि test positive है यानि कि महिला pregnant है जबकि यदि चीनी यूरीन में घुल जाती है तो इसका अर्थ है कि test negative है यानि कि महिला pregnant नहीं है तो friends इस तरह आप घर पर ही चीनी से बिल्कुल असानी से pregnancy test किया जा सकता है तो friends अगर आपको इवीडियो पसंद आई है तो इसे like को share कर दीजिए या आपका कोई सवाल या सुझाव है तो हमें comment करके जरूर पूछे और अगर अब तक आपने मेरे चैनल को subscribe नहीं किया है तो इसे subscribe कर लीजे मिलते हैं एक और नई informative वीडियो के साथ Thanks for watching